हेलो डियर फ्रेंड्स, आज का ये जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होगा आप सभी के लिए, क्योंकि आप शायद इन चीज़ों को आज पहली बार जानेंगे। हम बात करेंगे आज calendars के बारे में। मैं आपको कोई मेंटल एबिलिटी वाला टॉपिक नहीं पढ़ा रहा हूँ, वो तो आपको प्रमोद सर ने पढ़ा दिया है। ये जो कैलेंडर आज हम पढ़ेंगे वो उन calendars के बारे में होगा जो कि वर्ल्ड वाइड चलते हैं, अलग अलग कल्चर्स में, अलग अलग रिलीजन में जो कैलेंडर फॉलो होते हैं, आज हम उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। अगर ओवरऑल देखा जाए तो कैलेंडर होता क्या है, तो आप कहेंगे सर हमारे घर पे भी लग रहा है कैलेंडर, जनवरी से लेकर दिसंबर तक उसमें मंथ मेंशन होते हैं, जो भी फेस्टिवल्स वगैरह आने वाले होते हैं उसमें मेंशन कर दिया जाता है। अगर आप कैलेंडर को इतना ही जानते हैं तो शायद आप गलत हैं। कैलेंडर एक बहुत वाइड हिस्ट्री अपने साथ में लिए हुए है। कैलेंडर अभी जो हम यूज़ कर रहे हैं वो बेसिकली एक इंग्लिश कैलेंडर है, Gregorian calendar उसको हम मानते हैं, जानते हैं। अब होता क्या है, ये जो calendars हैं इनका अपना अपना कंसेप्ट है, अलग अलग कल्चर अलग अलग रिलीजन से बिलोंग करते हैं। जैसे हिंदू रिलीजन का अलग कैलेंडर है, मुस्लिम रिलीजन का अलग है, ऐसे ही chinese calendar अलग है, जापानीज कैलेंडर अलग है, ठीक है। इंग्लिश कैलेंडर भी दो, जूलियन एंड ग्रेगोरियन। तो वर्ल्ड वाइड ये जो calendars यूज़ हो रहे हैं, इन calendars का आज एक बेसिक छोटा सा हमारे साथ में इंट्रोडक्शन है। ओके, पीछे बैकग्राउंड में बढ़िया सी फोटो मैंने लगाई है और यहाँ पर सूरज देवता दिख रहे हैं और चंद्रमा जी दिख रहे हैं। अब सूरज, चंद्रमा, पीछे नंबर्स, कैलेंडर क्या है, यही तो है कैलेंडर। आपको सीजन्स पता चल जाते हैं कैलेंडर से। अगर मैं हिंदुस्तान में रहते हुए ये बात करूं और बेसिकली जहां अभी जिस तरह से हम रहते हैं, तो हमारे दिमाग में आ जाता है सर्दियां कब पड़ेगी, तो आप कहोगे हाँ नवंबर, दिसंबर, जनवरी के आसपास सर्दियां होगी। हमने क्या किया, हमने एक सीज़न को टाइम दे दिया, हमने एक सीज़न के बारे में बताया। अब तो अगली बरसात में ही अब कुछ हो सकता है, पानी की कमी तभी पूरी हो सकती है। मतलब मैं वेट करूंगा मानसून का, मुझे मानसून का पता है कि कब मई, अप्रैल, जून, इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर मानसून बरसात होगी हमारे यहाँ। गर्मी बहुत तेज़ पड़ रही है जून जुलाई, अरे भाई मई जून। अब ये वाला जो टाइम है, हमने क्या किया, हमने अलग अलग चीज़ों को यहाँ पे एक तरीके से इंट्रोड्यूस कर दिया। You got my point. Ultimately हमने क्या किया, इंट्रोड्यूस किया चीज़ों को, सीजन्स को जोड़ दिया हमने। तो कैलेंडर भी यही करता है, कैलेंडर भी चीज़ों को जोड़ता है, सीजन्स को जोड़ता है। अगर मैं इसको और डिटेल में समझाऊं आपको तो कैसे और ये कनेक्ट करेगा, इसके लिए समझते हैं इसके इंट्रोडक्शन से कि कैलेंडर आखिर स्टार्टिंग जब कैलेंडर की हुई तो उसके पीछे की बेस क्या थे। तो जैसे आप यहाँ देखेंगे कि different type of calendar used around the world, तो there are many different kind of calendars जो कि एक्टिवली यूज होते हैं। And if you will find, अगर आपको यहाँ पता चले, then यहाँ पे इसके बेसिक तीन टाइप्स हैं। अब तीन टाइप के कैलेंडर यूज होते हैं। देखो अभी जो मैंने सारी चीजें बोली आपको यहाँ क्लियर होगी। एक है Solar और एक है Lunar. तीसरे वाले पे बात करेंगे हम, पहले बात करते हैं Solar पे और Lunar पे। अब होता क्या है, Solar वाला सूरज और पृथ्वी का ये जो मूवमेंट है, ऑर्बिटल जो भी वो मूवमेंट करते हैं, ऐसे में ऑब्वियसली सीजन इसी से डिपेंड करता है, इसी चीज पे डिपेंड करता है। तो जो मूवमेंट ऑफ अर्थ है, मतलब पूरे सोलर सिस्टम पे बेस्ड होता है ये, किस तरह से अर्थ मूव कर रही है सन के चारों तरफ, अपनी ऑर्बिट पे घूम रही है, अपनी एक्सिस पे घूम रही है, उस हिसाब से यहाँ पे ये कैलेंडर डिजाइन किया जाता है। जबकि Lunar जो कैलेंडर होता है वो चंद्रमा पर डिपेंड करता है। पूरे पूरे एक मंथ में जो चांद होता है वो पूरी बार एक शेप लेता है अपना। पहली बार क्या होता है, उसके अलग अलग फेजेस होते हैं। पहले पूरा शेप हुआ, फिर वो शेप कम होता जाता है, फिर बिल्कुल खत्म हो जाएगा, फिर वापस से धीरे धीरे शेप लेने लगेगा, फिर वापस से अपनी फुल शेप में आएगा। पूरा एक मंथ का टाइम ड्यूरेशन होता है। इसमें दो फेजेस होते हैं, एक में पूरा चांद दिखता है और एक में पूरा चांद गायब होता है, जिसको हम अगर हिंदुओं में कहें तो बेसिकली अमावस्या कहते हैं अपन, और इसको पूर्णिमा कहते हैं। पूर्णिमा में जब चंद्रमा पूरा हो जाता है, अमावस्या में चंद्रमा जब खत्म हो जाता है। तो जब हम चांद के हिसाब से कैलेंडर डिजाइन करते हैं, या जो डिजाइंड ऑलरेडी calendars हैं वो Lunar calendars हैं, और जो पूरे सोलर सिस्टम के हिसाब से चलते हैं, एक्सिस पे घूमना पृथ्वी का और ऑर्बिट में घूमना पृथ्वी का और सूरज का और दूसरे जितने भी प्लैनेट्स हैं उनका exist existence actually that relates, and उसके हिसाब से जो कैलेंडर बना है उसको कहा जाता है Solar. ठीक, तीसरे वाले में बात करें तो तीसरे टाइप का जो कैलेंडर है वो इन दोनों का मिक्स मिक्सचर है। देखो नाम भी सिमिलर सा दिखेगा आपको, lunisolar और Solilunar, ये दोनों ही एक ही नाम है। इसमें दोनों ही चीजों को फोकस किया जाता है, जो सोलर सिस्टम है उसको भी, साथ ही साथ जो आपका चंद्रमा का जो डिफरेंट फेजेस हैं उसको भी। तो ये जो calendars हैं ये बेसिकली इन तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है। इसको आप एक ही कैटेगरी मानेंगे, ओके, और ये दो अलग अलग कैटेगरीज यहाँ पे एग्जिस्ट करती है। तो these are the three basic categories of calendars. अगर इसको थोड़ा सा और ब्रॉडली हम पढ़ें तो बहुत लंबे टाइम ड्यूरेशन के बाद में बहुत सारे अलग अलग लोगों ने due to their culture, their tradition, their religion अपने अपने खुद के calendars को डेवलप कर लिया। ठीक है, अपने अपने खुद के कैलेंडर उन्होंने डेवलप किए। कैसे किए, यहां पर देखें। सबसे पहले अगर बात करें तो julian calendar. सबसे पहले अगर इंग्लिश कैलेंडर की बात हम करते हैं तो ये कैलेंडर है julian calendar. अच्छे से समझना इस बात को। लगभग 45 बीसी के अंदर julian calendar एक तरीके से इंट्रोड्यूस हो गया, ठीक है, एंड काफी पुराना था। और इस julian calendar के इंट्रोडक्शन के बाद में कमियां थी कुछ इसमें, अभी हम उस पर ही बात करेंगे, बट काफी चीजें इसमें ऐसी थी जो कि काफी लंबे टाइम तक यूज हुई, इवन उसके ऊपर कहीं गौर भी नहीं किया गया, बट ये परफेक्ट नहीं हो पाया, इसलिए इसको इन दिनों बंद कर दिया गया है। अगर दूसरे कैलेंडर की बात करें तो ये रिलीजियस बेस हो जाता है हमारा Hindu Calendar, दूसरा हमारा हिजरी या फिर islamic calendar, हमारा Buddhist calendar, Japanese calendar, Chinese calendar और हिब्रू। हिब्रू क्या है? बेसिकली इसराइल की भाषा भी है हिब्रू, और Hebrew calendar यहूदियों के थ्रू यूज होता है, ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखना, जिसको आप जूइश कैलेंडर भी कहते हैं। इसका क्या नाम है दूसरा? Jewish calendar. जूज हमने पढ़ा था क्लास नाइन्थ के अंदर, हिस्ट्री वाला जो चैप्टर था नेपोलियन का, सॉरी हिटलर का। हिटलर वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि वो एक कम्युनिटी से नफरत करता था, वो जूस थे, तो जो वो कम्युनिटी है ना वो इस कैलेंडर को यूज करती थी, हिब्रू वाले कैलेंडर को, ठीक है। तो Hebrew calendar का दूसरा नाम अगर आपसे पूछा जाता है तो that is Jewish calendar, Jewish calendar, ठीक है, ये याद रखना। सो, मेरे हिसाब से ये छोटा सा इंट्रोडक्शन आपको समझ में आया होगा। अब हम थोड़ा सा इसको और डीपली पढ़ते हैं एंड आज के लिए ज़्यादा टॉपिक्स को नहीं पढ़ेंगे, कोशिश करेंगे आगे आने वाले लेक्चर्स में एक एक कैलेंडर को उठाएं हम। आज हम Hindu Calendar के बारे में पढ़ेंगे। Hindu Calendar के बारे में इसलिए because question आपके पूछे जा सकते हैं इससे, एंड नो डाउट आप लोग जब बहुत सारे ऐसे हॉलीडेज होते हैं जो हम इंजॉय करते हैं, अगर आप स्कूल लाइफ में हैं तो आपको पता चलता होगा कि भाई आज जन्माष्टमी है, आज गणेश चतुर्थी है, चतुर्थी, चतुर्थी मीन्स फोर्थ। अब फोर्थ क्या, कौन से वाला, Lunar वाला। तो हम क्या कर रहे हैं, अच्छा इसके अंदर भी अगर मैं आपको बताऊं, थोड़ी दो तीन चीजें बता देता हूं। जैसे ये Lunar calendar है, चलो इसको छोड़ो। Lunisolar calendar कौन यूज करता है, ये करते हैं चाइनीज, ठीक है, chinese calendar lunisolar calendar है। हम दोनों करते हैं, हम भी दोनों करते हैं। अधिकतर चीजें हम Solar calendar से लेते हैं, हमारी जो बे, बेसिक चीजें हैं वो सारी की सारी Solar calendar से हैं, ठीक है। बट हाँ, मैक्सिमम जो कम्युनिटी है Solar calendar को आप Gregorian calendar भी कह सकते हो। क्यों? क्योंकि इंग्लिश कैलेंडर दो मैंने बताया आपको, जूलियन और ग्रेगोरियन, julian calendar और Gregorian calendar, ये इंग्लिश कैलेंडर है। तो जो Solar calendar है पूरी तरीके से Solar, तो जो अमेरिका वगैरह है या जो भी इंग्लिश कम्युनिटीज हैं उनके थ्रू ये आपको Solar calendar यूज करते हुए आपको देखने को मिलेगा। ये Gregorian calendars यूज किए जाते हैं, मतलब ये बेस्ड होता है किस पे, Solar पे, ठीक है। और हम दोनों ही हम दोनों ही कम्युनिटी को या दोनों ही कैटेगरीज को हम यूज कर रहे होते हैं। ऐसे थोड़ा सा आपको ये छोटी छोटी चीजें याद रखनी है। अगर इसको थोड़ा सा Hindu Calendar को हम डिटेल में पढ़ते हैं तो we will came to know that बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हमारे यहाँ पर होती है एंड बेस्ड होती है इन्हीं सब चीजों पे। अभी कैसे है देखो, यहां पर मैंने कहा जो Hindu Calendar है उसके अंदर तीन सेपरेट calendars हम यूज करते हैं। Hindu calendars में भी तीन सेपरेट calendars हम यूज करते हैं। इसमें सबसे पहले है Vikram Samvat, दूसरा है आपका शक संवत और तीसरा है आपका कलयुग। अब पहले तो तुमने दो नाम जरूर सुने होंगे, Vikram Samvat तुमने सुना होगा, छोटी क्लासेस में सुना होगा, अपने बड़े बुजुर्गों से सुना होगा, और शक संवत भी आपने सुना होगा। और कलयुग तो शायद ऐसी चीज है जो हर कोई अगर हिंदू रिलीजन से बिलोंग करता है तो वो जानता होगा कि कलयुग ऐसा ऐसा ऐसा, ठीक है। इसके बारे में, इन दोनों के बारे में तो डिटेल में समझाऊंगा, लेकिन कलयुग को मैं थोड़ा बहुत ब्रीफ करके खत्म कर देता हूं। माना जाता है कि कलयुग काफी मतलब बहुत लंबे टाइम ड्यूरेशन तक रहेगा और लगभग 3120 से स्टार्ट हुआ था कलयुग। अभी कलयुग चल रहा है, चार युग होते हैं, ठीक है।
चार युग होते हैं, उसमें से एक युग हिंदू रिलीजन के हिसाब से, हिंदू हिस्ट्री के हिसाब से चार रिलीजन एग्जिस्ट, चार युग एग्जिस्ट करते हैं। उस चार युग में से लास्ट जो युग है वो कलयुग है, ठीक है। अब ऐसे में क्या होता है, जैसे सतयुग हो गया, द्वापर युग, द्वापर युग सेकंड लास्ट होता है, त्रेता युग। चलो इसका सीक्वेंस बता देता हूँ। सबसे पहले होता है बेटा सतयुग, उसके बाद होता है त्रेता युग, उसके बाद होता है द्वापर युग और उसके बाद होता है कलयुग। तो द्वापर युग का जो एंड हुआ वो कृष्ण के डेथ के बाद से माना जाता है और कलयुग की शुरुआत वहां से मानी जाती है जब कृष्ण की डेथ हुई, ठीक है। तो लॉर्ड कृष्णा की डेथ अप्रोक्सीमेटली इस टाइम ड्यूरेशन के आसपास हुई थी और यहां से स्टार्ट हो जाता है कलयुग। अब यहां से स्टार्ट होने के बाद में ऐसा माना जाता है, जैसे अगर हम थोड़ा सा अगर इसको रिलीजियस मैनर में बोलें तो लगभग चार लाख सत्ताईस हजार साल और बाकी हैं कलयुग के, ठीक है। चार लाख सत्ताईस हजार साल अभी और बाकी हैं। इसको एक्यूरेट बताऊं तो हमारे जो पुराण हैं उनके हिसाब से चार लाख छब्बीस हजार एट हंड्रेड एंड इतना लगभग एट हंड्रेड एंड एटी के आसपास इतना लगभग बाकी है अभी। तो हमने बहुत कम टाइम अभी तक देखा है, करीबन साढ़े पाँच साल के आसपास ही हमने देखा है इसको, अभी तक साढ़े पाँच साल ही बीते हैं। कैसे, इसके अंदर दो हज़ार बाईस और ऐड कर लो, दो हज़ार बाईस और ऐड करोगे तो लगभग थोड़ा सा मैं, हाँ, पाँच हज़ार एक सौ बयालीस साल के आसपास ही बीता है अभी तक, ठीक है। तो बहुत लंबा टाइम है। तो कलयुग का कैलकुलेशन ऐसे, अब इसको छोड़ दो। अब हम कैलेंडर की बात करें तो दो कैलेंडर है, Vikram Samvat और शक संवत। अब Vikram Samvat और शक संवत इन दोनों में से हम कौन सा यूज करते हैं? अभी तो हम दोनों ही यूज करते हैं, पहली चीज तो। बट Government of India ने ये अश्योर किया कि हम एक Hindu Calendar को फॉलो करेंगे, जिसके हिसाब से जो छुट्टी वगैरह है वो सारी हम डिसाइड करेंगे और जो भी फेस्टिवल्स वगैरह है उनको भी हम डिसाइड करेंगे एक Hindu Calendar के हिसाब से, और वो था शक संवत। संवत का मतलब एरा होता है, इसको ऐसे आप याद रखें। तो शक संवत को हमने अडॉप्ट कर लिया। क्वेश्चन आता है कब अडॉप्ट किया, तो it was twenty second of March 1957। ये छोटी सी एक डेट याद रख लेना, 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को हमने Gregorian calendar के साथ, मतलब इंग्लिश कैलेंडर के साथ साथ शक संवत को भी हमने अडॉप्ट किया था, शक कैलेंडर को भी हमने किया था। इसके बारे में और डिटेल में बताऊंगा दोनों कैलेंडर कैसे डिफर है। आगे देखो, ये जो कैलेंडर है बेसिकली ये Lunar सिस्टम पर बेस्ड है और एक्सीडेंटली काफी सारे जो ईयर बाय ईयर इसके अंदर चेंजेस भी हुए और उसको हमने अपने साथ में एड ऑन किया। इंडिया के साथ साथ जावा में, बाली में भी शक कैलेंडर को, शक संवत को हम क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। साथ ही साथ हिंदू फेस्टिवल हो चाहे हॉलीडेज हो, उन सभी को हम इन्हीं कैलेंडर से क्या करते हैं, मैच करने की कोशिश करते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ तक तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। तो अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, इंडिया हो चाहे जावा हो चाहे बाली हो, ये जगह है तुम जानते होंगे शायद।
इन जगहों पर शक संवत को यूज किया जाता है। एंड ये जो calendars होते हैं ये क्या करते हैं, ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से जो भी स्पेस के अंदर इतने ज़्यादा एडवांस हैं हम, तो वो क्या बताएंगे वो टेलीस्कोप से ये सारी चीज़ें करके। हम जो पंडित जी के पास में पतड़ा होता है ना, एक छोटी सी किताब होती होगी तुमने देखा होगा, जिसमें तिथि के हिसाब से वो कैलकुलेशन करते हैं कितने टाइम पर चंद्रमा उगेगा। अब से कई साल बाद भी कौन सी डेट, एक फिक्स डेट में अगर वो ये भी बता पाएंगे कितने टाइम पे चंद्रमा उगेगा। आप देखते होंगे ना कई बार ऐसे बहुत सारे ऐसे फेस्टिवल्स होते हैं जिसमें हम देखते हैं कितने टाइम पे पूजा होनी चाहिए, कितने टाइम पर ये वो ये वो सारी चीज़ें, चंद्रमा कितने टाइम पर उगेगा, वो डेट टाइम भी बता देते हैं इतने टाइम पर। हम इतने एडवांस थे हमेशा से, हम ऑलरेडी हमारा जो हिस्ट्री है एंशिएंट हिस्ट्री, वो इतना एडवांस था, इतना डेवलप था कि आज भी हम साइंस के हिसाब से देखें तो ठीक है, आज तो टेलीस्कोप वगैरह सब बन गई है और हम कैलकुलेशन के हिसाब से सारी चीज़ें बता देते हैं, बट उस टाइम भी हम केवल कागज़ पर, इवन आज भी हम आगे आने वाले टाइम तक का भी वो तो देखेंगे, कैलकुलेट करेंगे। वहाँ पंडित जी ये भी क्या करते हैं, तुरंत देख करके उसमें कैलकुलेट करके बता देते हैं। इतना एडवांस था हमारा, आ, मतलब लिटरेचर बोल सकते हो इसको, या हमारी नॉलेज बोल सकते हो। अब थोड़ा सा और इसको डिटेल में समझते हैं, दो तीन चीज़ें इसके बारे में बता देता हूँ। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा शक संवत है और Vikram Samvat है। इसको थोड़ा सा डिटेल में समझने के लिए ये समझना जरूरी है कि शक संवत या Vikram Samvat क्या है। सबसे पहले Vikram Samvat की बात करता हूं। संवत का मतलब मैंने आपको पहले ही बता दिया। अब ये जो Vikram Samvat है ये इसकी शुरुआत होती है विक्रमादित्य से। अब ये जो किंग विक्रमादित्य थे, राजा विक्रमादित्य, ये उज्जैन के राजा थे। आपने बेताल बत्तीसी है ना, और बेताल पच्चीसी और सिंहासन बत्तीसी के नाम सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो कोई बात नहीं। विक्रम बेताल का नाम तो जरूर सुना होगा, विक्रम बेताल, तो उसमें जो विक्रम कैरेक्टर है वो इन्हीं राजा का है, ठीक है। और ये जब राजा, ऐसा माना जाता है, एक शक संवत, जो शक संवत, शक जो रूलर्स थे, ठीक है, शाकास जिसको अपन कहते हैं, तो शक रूलर्स को हराने के बाद में जब विक्रमादित्य ने शक रूलर्स को हराया तो उन्होंने वहां से अपना एक नया एरा शुरू किया। ये नया एरा शुरू इन्होंने किया था 57 बीसी में, मतलब जो अभी कैलेंडर चल रहा है उससे भी बहुत पहले इन्होंने शुरू कर दिया था अपने खुद का एक नया एरा, ठीक है। तो ये विक्रम विक्रमादित्य राजा थे, उन्होंने स्टार्ट किया था एंड आज के कैलेंडर से हम काफी ज्यादा मतलब आगे थे उस टाइम पर। अब हुआ क्या, लेकिन इसमें थोड़ी बहुत कमियां थी, ठीक है। सो दूसरे कैलेंडर को हमने देखा जिसका नाम था शक संवत। इसके लिए भी कहानी बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग सी है। इसके अंदर जो राजा है वो है कनिष्का। अब ये जो कनिष्का है ये कुषाण डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं।
कुशानाज, ठीक है। अब ये कुशानाज जो डायनेस्टी है, पहले तो इसको ये समझना जरूरी कहां से स्टार्ट होती है, तो 30 से स्टार्ट होती है, 30 एडी से, एंड, uh, खत्म होती है ये 375 एडी पर, ठीक है। अब एक और चीज बता देता हूं, इनका रूल कब से कब तक रहा, तो लगभग इन्होंने 127 से, मतलब 127 से स्टार्ट किया अपना ruling duration, and ruling duration का एंड होता है 150 एडी पर। लगभग इन्होंने 22 साल तक रूल किया। इनका जो टाइम ड्यूरेशन था वो काफी गोल्डन एरा था, तो इन्होंने एक नया कैलेंडर शुरू किया था और वो शक कैलेंडर था या शक संवत था, वहां से स्टार्ट किया और इन्हीं का हमने अडॉप्ट कर लिया, जिसे मैंने डेट आपको बताया। Government of India ने इसको एक्यूरेट माना कंपेरेटिवली उससे, और बारह सॉरी बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को इन्होंने इसको अडॉप्ट किया ग्रेगोरियन मतलब इंग्लिश कैलेंडर के साथ में। मेरे हिसाब से यहां तक तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी, ठीक है। इसमें लेकिन एक प्रॉब्लम थी, क्या थी कि ये जो शक संवत था ये इंग्लिश कैलेंडर से पीछे था। कैसे? जैसे ये तो आगे था और ये पीछे था, 78 इयर्स पीछे हैं हम, ठीक है, लेस हैं हमारे इंग्लिश कैलेंडर से। तो अगर आज 2022 चल रहा है, ये वाला इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए, थोड़ा सा देख लेना। अगर आज 2022 चल रहा है तो Vikram Samvat के हिसाब से हमारे यहां पर क्या चल रहा है, दो हजार उन्यासी, मतलब 2079 चल रहा है। और अगर एडी, ओके, एंड अगर मैं शक संवत के हिसाब से बात करूं तो ये चल रहा है nineteen hundred and forty four, nineteen hundred and forty four AD, ठीक है। एक बार कैलकुलेट करके देखेंगे तो मेरे हिसाब से यही आएगा। तो अगर Vikram Samvat के हिसाब से बात करें और ये अगर बात करें हम शक संवत के हिसाब से, तो ये कंडीशन है, ठीक है। तो आज की डेट 2022 के हिसाब से तो ये इतना है और ये इतना है। मेरे हिसाब से यहां तक तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी, ठीक है। इनका छोटा सा ब्रीफ मैंने आपको दे दिया। ये हिंदी Hindu Calendar है एंड, uh, इंडियंस के थ्रू ये यूज़ किए जाते हैं। अमूमन हमारे यहाँ पे जो भी हॉलीडेज़ हैं या फिर कोई फेस्टिवल है उनको शक संवत के हिसाब से डिसाइड किया जाता है और वही हम, uh, पूरे साल फिर, uh, एक तरीके से इंजॉय करते हैं, ठीक है। अगर हम इसको और थोड़ा सा आगे बढ़ें और अब इंग्लिश calendars की बात करें तो इंग्लिश कैलेंडर में दो बेसिक कैलेंडर यूज होते हैं जो मेनली यूज होते हैं वर्ल्ड वाइड। एक होता है Gregorian calendar और एक होता है julian calendar. ऑलरेडी इसके बारे में मैंने तुम्हें बताया है कि जूलियन और Gregorian calendar में जो बेसिक एक डिफरेंस है वो इतना सा है कि जो julian calendar है उसमें कैलकुलेशन थोड़ी सी लेस हुई। कैसे? अगर आप देखोगे तो julian calendar इसके अंदर पूरे साल के अंदर जो डेज बताए गए हैं वो 365.25 बताए गए हैं। ओके, एंड Gregorian calendar की जब अपन बात करते हैं तो Gregorian calendar में जो एक्यूरेट एक साल का टाइम ड्यूरेशन बताया गया है वो 365.2425 है। अल्टीमेटली julian calendar में टाइम थोड़ा सा ज्यादा जा रहा है, इसके अंदर इसके अंदर होता क्या है, अल्टीमेटली गैप आ जाता है, लगभग 11 मिनट का गैप आता है ऐसा बोला जाता है। एंड उसके हिसाब से देखो यहां पर कैलकुलेशन में बहुत फर्क पड़ जाएगा, हालांकि लीप ईयर इन दोनों में ही थे, लीप ईयर इन दोनों में ही थे, ठीक है। सो julian calendar और Gregorian calendar के अंदर इतना गैप है केवल, कितना कि julian calendar 365.25 डेज बताता है एंड जो Gregorian calendar है वो 365.2425 बताता है। इससे ज्यादा एक्यूरेसी अगर हम पूरे साल की अगर देखते हैं, आने वाले कई टाइम्स तक हमने इसको जब फॉलो अप किया, फॉलो किया तो अल्टीमेटली ये ज्यादा सूटेबल लगा पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। थोड़ा सा इसको और समझने की कोशिश करते हैं। एक पैपल स्टेट तुमने पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ के अंदर, इटली के पास वाला जो था, तो वहां पर एक पोप थे, उन पोप का नाम था pope Gregory thirteen. Okay, pope Gregory thirteen. इन्होंने क्या किया, 1582 में, 1582 में इन्होंने एक कैलेंडर बनाया जो काफी ज्यादा इसके कंपैरिजन में एडवांस था, ठीक है। एंड डेट का जैसे मैंने आपको ऊपर बताया, इनका कैलकुलेशन सटीक बैठ रहा था। अल्टीमेटली 1582 में इन इनके जो बनाया हुआ कैलेंडर था उसको नाम दिया गया इन्हीं के नाम से ग्रेगोरियन, और अल्टीमेटली इसको यूज किया जाना शुरू हुआ कब से, 1582 से, ठीक है। ये आपको याद रखना है। और अगर मैं julian calendar की बात करूं तो julius caesar नाम का एक व्यक्ति थे जिन्होंने ग्रीस के थे, रोमन एम्पायर के अंदर थे, ठीक है। तो रोमन एम्पायर के थे ये julius caesar, इन्होंने स्टार्ट किया था इसको, ऐसा माना जाता है लगभग 40 बीसी में, काफी पुराना था उस टाइम के हिसाब से, काफी एडवांस था। तो 40 बीसी में इन्होंने अपना कैलेंडर शुरू किया, बट उसमें कमी थी जिसे मैंने आपको बता दिया। अब हुआ क्या अल्टीमेटली सबके बीच में कि यहां पे इन calendars को इस तरह से डिवाइड किया गया कि जो रशियन टेरिटरी थी, रशियन टेरिटरी यूज करती थी किसको, जैसे आपको दिख रहा होगा julian calendar को, और बाकी का वो जो वर्ल्ड था वो फॉलो कर रहा था किसको, Gregorian calendar को। ये बड़ा एक अंतर था। और तुम्हें बहुत अच्छे से पता होगा कि रशिया का इन्फ्लुएंस काफी ज्यादा था उस टाइम पर। तो अल्टीमेटली ये जो सारी चीजें हो रही थी, जो भी इंसिडेंसेस हो रहे थे, यहाँ पर जो मैंने डेट्स लिखी है, ये डेट्स रिलेट कर रही है आपके फेब्रुअरी रेवोल्यूशन को और अक्टूबर रेवोल्यूशन को। मतलब रशिया के अंदर जब रेवोल्यूशन हुआ और वहां पर लोगों ने अपने आप को इंडिपेंडेंट कराने का सोचा, जार से, तो वो जो इवेंट हो रहे थे रशिया के हिसाब से तो फरवरी में हो रहे थे और वर्ल्ड के हिसाब से because the rest of the world was using what, Gregorian calendar, that is why there was a great difference. अगर वहां फरवरी बोल रहे हैं अपन रशिया में तो वर्ल्ड क्या फॉलो कर रहा था, मार्च। जैसे यहां पर मैंने डेट्स बताई है, वहां पे फरवरी रेवोल्यूशन में जब 27 फरवरी की बात कर रहे हैं तो वर्ल्ड क्या कर रहा था, वो वर्ल्ड की दूसरे वर्ल्ड के हिसाब से 11 मार्च था, बिकॉज Gregorian calendar 13 दिन एडवांस है, 13 दिन आगे है, किससे, julian calendar से। तो जो जूलियन इंग्लिश कैलेंडर था वो 13 दिन पीछे था Gregorian calendar से। सो अगर आप यहां 27 फरवरी और 11 मार्च के बीच में देखेंगे तो यू विल फाइंड कि यहां पर कितने दिन का अंतर है, ये अंतर है आपके 13 दिन का। तो Gregorian calendar 13 दिन आगे है julian calendar से, इतना आपको याद रखना है। पहले रश, रश, <clears throat> सॉरी रशिया के अंदर julian calendar यूज होता था एंड देन फिर Gregorian calendar यूज होना शुरू हुआ। कैसे हुआ उसको समझते हैं। जब देखा जाना शुरू हुआ कि बहुत सारे कॉन्फ्लिक्टेड हो रहे हैं, बहुत सारे इश्यूज हो रहे हैं, देन फाइनली यहां पर रशिया ने भी 1 फरवरी 1918 से, इसको थोड़ा सा याद रख लेना डेट को, फर्स्ट ऑफ फरवरी 1918 से इन्होंने स्टार्ट किया Gregorian calendar को यूज करना। रशिया ने स्टॉप कर दिया कि julian calendar अब हम भी यूज नहीं करेंगे एंड अब हम भी Gregorian calendar को ही यूज करेंगे। They have done that. Gregorian calendar as already मैंने आपको बताया कि 13 दिन क्या था, आगे था। साथ ही साथ यहां पे फरवरी रेवोल्यूशन हो चाहे आपका अक्टूबर रेवोल्यूशन हो, उसमें जो डेट का डिफरेंस था हमें ये देखने को मिला। ठीक है, मेरे हिसाब से यहां तक तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। एक चीज और ध्यान रखना, जब इतना एक्यूरेसी हमें पता लगा तो ब्रिटेन ने क्या किया, ब्रिटेन क्योंकि उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था, तो ब्रिटेन ने एटीन सेंचुरी की शुरुआत में 1700 एंड समथिंग में, स्टार्टिंग के अंदर ही बता रहा हूँ मैं आपको, ब्रिटेन ने अनाउंस कर दिया कि अब तो हम भी लगभग मेरे हिसाब से 1752, हाफ ऑफ 18 सेंचुरी, 1752 के आसपास ब्रिटेन ने कहा कि अब हम भी Gregorian calendar ही यूज़ करेंगे। उनकी जितनी भी टेरिटरी थी सारी जगह पर फिर Gregorian calendar यूज़ होना शुरू हुआ और उस टाइम तक ब्रिटेन का पावर बहुत ज़्यादा था all over the world. This is the reason कि पूरे वर्ल्ड में Gregorian calendar यूज़ हो रहा था इंक्लूडिंग इंडिया। ठीक है, so it was just a kind of brief, hopefully आप सबको ये चीज़ समझ में आई होगी और आज का जो वीडियो होगा आपको कहीं ना कहीं अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपकी नॉलेज भी बढ़ी होगी। इसी तरीके की और वीडियोस भी कॉन्टिन्यूसली हम लेकर आएंगे। ज़रूरी है आप लोग थोड़ा सा अटेंटिव रहें, आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज़ करें, चाहे एग्ज़ाम आपका हुआ है या अब होगा जो भी, बट आपकी नॉलेज इंप्रूव होती रहनी चाहिए। हम कोशिश यही करेंगे। आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम आ रही तो टेलीग्राम चैनल के थ्रू या कमेंट बॉक्स के थ्रू आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप अपनी क्वेरीज या कोई जो नया टॉपिक पढ़ना है वो भी बता सकते हैं। कोशिश करेंगे वो टॉपिक आपके लिए जल्दी से जल्दी हम लेकर आएँ। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।